हेलो एब्रीवन, अभी सही समय है कि आप विनका के प्लांट लगा सकते हो, आप इनको नरसरी से भी ला सकते हो, या फिर आपने लास्ट इयर अगर लगाए हुए हैं, तो आपके गार्डन में ही छोटे छोटे प्लांट मिल जाएंगे, जो बीज गिनने पर गमलों में उग हैं, आप उनको रिपॉर्ट कर सकते हो, मैंने अभी कुछ नए प्लांट खरीदे हैं, विनका के, जो हाइब्रिट वेराइटी के हैं, और कुछ प्लांट मेरे गार्डन में उग गए हैं, जो लास्ट इयर के वीज गिरने से उगे हुए हैं, उन समी प्लांट को मैं होनी चाहिए, मतलब रिच स्वाइल होनी चाहिए, और बेल डरेन होनी चाहिए, जिससे उसमें पानी रुके नहीं, इसलिए गमले के जो पानी निकलने की विवस्ता है, उसको अच्छी तरह से बनाना चाहिए, क्योंकि अगर पानी रुकता है, तो इसकी रूट खराब हो जाती है खासकर जो hybrid विनका होता है उसकी विनका को आप जिस भी गमले में लगा रहे हैं उसकी गहराई जादा होनी चाहिए क्योंकि विनका की जो root होती है वो काफी नीचे तक जाती है गहरे और बड़े गमले में वो अच्छी तरह ग्रोथ करती है जिससे plant भी अच्छी तर करें थोड़ी बहुत आप किनारे किनारे की मिट्डी निकाल सकते हैं अगर आपने नर्शरी से plant करीदा है तो वाकि आपके garden में जो उगा है उनको तो आप डारेक्ट निकाल कर लगा सकते हैं गमलों में सभी plant को report करने के बाद गमलों को एक दो दिन के लिए छाया में रख प्लांट को एसी जगह पर रखा है जहां सुबह की तीन-चार घंटे की धूप आती है उसके बाद जो दीवाल है उसकी चाया इन में आने लग जाती है इस तरीके से आप भी आसानी से अपने गार्डन में विंका को लगा सकते हो आसा है आपको वीडियो पसंद आया होगा थैंक्स फर वचिन थैंक्यू